हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? शायद आप लोग ठीक ही होंगे। आज मैं आप लोगों को एक नया ट्रिक बताने वाली हूँ कि पल्लू के पार्ट आप किस तरह से ले सकते हैं, किस तरीके से आप अगर पल्लू के पार्ट को बेयर करते हैं तो कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव लग सकते हो, वो सारा ट्रिक्स मैं बताने वाली हूँ। एंड then मेरा बेसिक राउंड भी कंप्लीट हो चुका है और मेरा जो पल्लू वाला पार्ट है वो भी मैंने रफली करके अपने लेफ्ट वाले शोल्डर पे सेट कर लिया है। सो, अब बचा है मेरा नीचे का प्लेट्स का फैब्रिक। सो मैं अपने फैब्रिक को अच्छे तरीके से अपने फिंगर की सहायता से प्लेट्स में अरेंज कर रही हूँ। ऐसे ही वन बाई वन करके अच्छी तरीके से मैं अपने सारे फैब्रिक को प्लेट्स में अरेंज कर लेती हूँ। अरेंज करने के बाद उसे बेली बटन के सामने टक कर लेना है। टक करने के बाद आपको क्या करना है, आ, हर एक वीडियो में आप लोग देखते होंगे कि साइड के शेप के लिए कोई भी अगर किसी का चैनल आप ओपन करते हो तो साइड के शेप के लिए आपको फैब्रिक छोड़ना पड़ता है। तो इस वाले वीडियो में आपको साइड के शेप के लिए फैब्रिक बिल्कुल ही छोड़ना नहीं पड़ेगा। सो, सारे फैब्रिक को अच्छे तरीके से ऊपर की साइड से एक सेफ्टी पिन से पहले आपको सिक्योर कर लेना है। अगर आप अंदर की साइड से सिक्योर करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। आप लोग देख रहे हो मेरा साइड का शेप भी अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है, क्योंकि जो उसका फैब्रिक था वो मैंने अपने सेफ्टी पिन में लेके सिक्योर कर दिया था। तो ऐसे ही साइड के शेप के लिए आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। सो ये रहा मेरा फैब्रिक प्लेट्स का। सो पहले ऊपर वाला फैब्रिक आपको ट्विस्ट करके थोड़ा सा फैब्रिक ट्विस्ट करते हुए एक सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेना है। एंड then नीचे का फैब्रिक दिख रहा है, जो दोनों बॉर्डर दिख रहे हैं, छोटे छोटे पतले पतले से बॉर्डर दिख रहे हैं आपको, वो दोनों बॉर्डर को आपको उसी के ऊपर एक सेफ्टी पिन से रख के सिक्योर कर लेना है। सिक्योर करने के बाद this is my final look. Final look आप लोग के सामने ही है। मैंने एक अच्छी तरीके से आपको पल्लू का पार्ट बेयर करने का अच्छा ट्रिक आप लोग के साथ शेयर किया है। अगर मेरा ये वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहे तो मेरे लाइक के बटन को हिट कर सकते हो एंड बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो। सो, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, किसी और नए स्टेप के साथ। स्वतंत्र टेक केयर एंड बाय।